आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ और मस्त हैं। मुझे उन सभी की चिंता होती है जो चुपचाप अकेले अकेले सफ़र करते रहते हैं, शर्म से या किसी और कारण से अपनी तकलीफ किसी से शेयर नहीं कर पाते, अपने परेशानी या रोग के बारे में बस गूगल सर्च करते रहते हैं और खुद से ही अपने परेशानी का हल निकालने का कोशिश करते हैं। पाइल्स लेजर ये चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पर क्लिक करें तथा लाइक और शेयर करें। पाइल्स से हमेशा के लिए छुटकारा पाए। नमस्कार, मैं हूं आपका अपना डॉक्टर दीपक चौधरी। आप बेझिझक मुझे कॉल कर सकते हैं, डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। व्यूअर्स, तो मेरे चैनल का मकसद लोगों को डराना नहीं बल्कि वेल इन्फॉर्म रखना है उन प्रॉब्लम से जो आप खुलकर किसी से बता नहीं सकते, खुद ही डील करना चाहते हैं। हम सभी पहले ऐसा ही करते हैं, फिजिकल हो या इमोशनल इशू, सेल्फ हेल्प करने की कोशिश करते हैं। लेकिन आपको मैं सावधान कर दूं कि कोई भी प्रॉब्लम अगर एक हफ्ते या दस दिन में ठीक नहीं होती है तो आप समझ लीजिए आपको मेडिकल हेल्प और प्रॉपर डायग्नोसिस की ज़रूरत है। आज मैं बात करने वाला हूं स्टूल पास करते समय यानी मलत्याग के समय ब्लीडिंग यानी खून गिरने के बारे में। एनस यानी गुदा से ब्लीडिंग होने के कई कारण हैं। गलत लाइफस्टाइल या खान-पान के कारण अगर एक दो बार ब्लीडिंग हो जाए तो वो आप घरेलू उपचार से ठीक कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए मेरे पुराने रिलेटेड वीडियो जरूर देखिए। लेकिन इन मेडिकल टर्म्स ब्लीडिंग हल्की से लेकर सीरियस कंडीशन भी हो सकती है, जिससे जीवन को खतरा भी हो सकता है। यदि ज़्यादा ब्लीडिंग होना कुछ दिनों तक कंटिन्यू रहता है या अगर आपका मल काले रंग का या बेर का रंग का होता है तो आपको तत्काल डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए या एम्बुलेंस को बुलाना चाहिए। ऐसा पेट में ऊपर से पुराने ब्लीडिंग के कारण होता है। हालांकि इस स्थिति में अक्सर कम ब्लीडिंग होता है। अपने नज़दीकी डॉक्टर से जल्द से जल्द परामर्श करें ताकि वह सही कारणों का पता लगा सके। Where is the bleeding from? Bleeding कहाँ से हो रही है? ब्लीडिंग जय मार्ग में कहीं से भी आ सकती है। ध्यान रहे, गुदा या पिछले हिस्से में यानी मलाशय से ब्लीडिंग होने पर खून लाल और ताज़ा चमकदार होता है। यह मल के साथ मिक्स नहीं हो सकता, लेकिन आप मल त्याग करने के बाद ब्लड को देख सकते हैं या ब्लड के कुछ बूंदों से ढके हुए मल को देख सकते हैं। यह किसी भी कारण से हो सकता है, जैसे एनल टीयर यानी फिशर, कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज की वजह से भी हार्ड स्टूल से गुदा के फटने या hemorrhoids या बवासीर से भी हो सकता है। लार्ज इंटेस्टाइन में कोलाइटिस, बाद में डायवर्टिकुलर डिसीज या बॉवेल ट्यूमर्स होने से भी ब्लीडिंग होने पर जो ब्लड है अक्सर मल के साथ मिक्स रहता है। रक्त का रंग अधिक गहरा लाल हो सकता है।
पेट में या स्मॉल इंटेस्टाइन से अल्सर्स होने से भी ब्लड का रंग बदलकर गहरा हो जाता है और रक्त मल के साथ मिक्स हो जाता है। इससे आपके मल का रंग काला या बेर के रंग का हो सकता है। Symptoms of internal hemorrhoids include, यानी आंतरिक बवासीर के एक लक्षण क्या है? अंदरूनी बवासीर के लक्षणों को आप कैसे पता लगा सकते हैं, ये जानना भी जरूर है ना, तभी तो आप इसको डील कर पाएंगे और पाएंगे कि कब आपको पाइल स्पेशलिस्ट से संपर्क करना चाहिए। आपको एनल एरिया में कोई पेन नहीं, बैठने उठने में या पेट में कमर में कोई भी दर्द का एहसास नहीं ले, सब कुछ नॉर्मल जान पड़ता है, लेकिन अचानक एक सुबह फ्रेश होकर उठते हैं और चौंक जाते हैं। आपको आपके मल पर खून नजर आता है या फिर पोंछने के बाद टॉयलेट पेपर पर या शौचालय के पॉट में ब्लड दिखता है। एक टिश्यू का जो लम्ब है आपके एनल ओपनिंग यानी प्रोलैप्स के बाहर उभरा हुआ फील होता है, जो कभी-कभी दर्द कर सकता है, खासकर सिर्फ जब आप शौच करते हैं। आप प्रोलैप्स hemorrhoids को मॉइस्ट बम यानी नम थक्कों के रूप में देख सकते हैं, जो आसपास के एरिया के ज़्यादा गुलाबी होते हैं। ये आमतौर पर अपने आप वापस अंदर चले जाते हैं, यहाँ तक कि अगर वे नहीं करते हैं तो उन्हें अक्सर धीरे से वापस जगह में धकेला भी जा सकता है। ये सभी सिम्टम्स या कोई भी एक सिम्टम्स इशारा करते हैं इंटरनल hemorrhoids का, यानी आंतरिक बवासीर की ओर। Why don't internal hemorrhoids pain, यानी आंतरिक बवासीर में दर्द क्यों नहीं होता? दरअसल आंतरिक बवासीर आपके रेक्टम यानी मलाशय के अंदर इतनी दूर होती है कि आमतौर पर आप उन्हें देख या महसूस नहीं कर सकते। वे आमतौर पर चोट नहीं पहुंचाते क्योंकि एरिया में आसपास पेन सेंसिंग नर्व्स कम होती है। Can hemorrhoids cause stomach and back pain? क्या बवासीर के कारण पेट और कमर दर्द हो सकता है? बवासीर के कारण पेट में दर्द नहीं होता। प्रोलैप्स hemorrhoids जिसे गुदा के माध्यम से पीछे नहीं धकेला जा सकता, थ्रोम्बोज एक्सटर्नल hemorrhoids यानी भारी बवासीर इसमें असहनीय दर्द का कारण बन सकता है और डॉक्टर को उस क्लॉट को हटाने की जरूरत पड़ सकती है। Can you have hemorrhoids for years? क्या आपको सालों तक बवासीर हो सकती है? अगर आपको पेनफुल ब्लीडिंग या लंबे समय तक चलने वाली बवासीर है तो आपको बिना देर किए डॉक्टर के पास जाना चाहिए। आजकल बवासीर काफ़ी आम है। पहले ये 45 से 75 साल की उम्र के लोगों में ज़्यादा पाया जाता था, लेकिन आजकल अनहेल्दी लाइफस्टाइल के कारण, वर्क स्ट्रेस के कारण युवा वर्ग में भी कॉमन हो गया है। और ज़्यादातर बवासीर के लक्षण जैसे कि हल्की खुजली या हल्का दर्द आमतौर पर घर पर ओवर द काउंटर उपचार के साथ इलाज कर लेते हैं। What test may be recommended, यानी किन जांचों को करवाने की सलाह दी जाती है।
टेस्ट के नाम से ही अक्सर हम सभी डर जाते हैं। इंटरनल hemorrhoids में टेस्ट ब्लीडिंग के पॉसिबल कॉज पर डिपेंड यानी निर्भर करता है। यह पाइल स्पेशलिस्ट सर्जन आपसे आपके इतिहास के बारे में बात करके ही टेस्ट डिसाइड करते हैं। आमतौर पर जो टेस्ट किए जाते हैं वो है सिग्माइडस्कोपी, दूसरा है कोलोनोस्कोपी या वर्चुअल कोलोनोस्कोपी यानी CT colonography. Causes and risk factors of haemorrhoids यानी बवासीर के कारण और जोखिम कारक। अंत में आपको ये बताना मेरा फर्ज है कि आप ये जानें कि आपको बवासीर होने का कितना रिस्क हो सकता है। यदि आपके माता-पिता जैसे परिवार के अन्य सदस्य को भी बवासीर हो तो आपको बवासीर होने की अधिक संभावना हो सकती है। हैरानी हुई ना? इसलिए आपको अपने खान-पान यानी लाइफस्टाइल मैनेजमेंट का विशेष ख्याल रखना होगा। आपके लोअर रेक्टम में दबाव बढ़ने से ब्लड फ्लो पर इफेक्ट हो सकता है और वहाँ की नसों में सूजन आ सकती है। मल त्याग के दौरान प्रेशर से भी हो सकता है। कभी कुछ भारी सामान उठाने से या एक्स्ट्रा वेट होना यानी ओबेसिटी भी रिस्क फैक्टर हो सकते हैं। प्रेगनेंसी में जब माँ का बढ़ता हुआ गर्भाशय नसों पर दबाव डालता है तब भी प्रेगनेंसी पीरियड तक बवासीर की प्रॉब्लम हो सकती है। तो महिला है फौरन अपने डॉक्टर से सलाह करें। वे लोग भी रिस्क रेंज में रहते हैं जो कम फाइबर वाला खाना खाते हैं, जो लोग लंबे समय तक खड़े या बैठते हैं, जिन्हें कब्ज या दस्त होता है जो ठीक नहीं होता है, और तो और खांसने, छींकने और उल्टी करने से भी बवासीर के पेशेंट की हालत और ख़राब हो सकती है। अपने रिस्क फैक्टर्स को पहचानिए और समय रहते सतर्क हो जाइए और समय पर इलाज करवाएं। धन्यवाद।